Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे ICAR Indian Agriculture Research Institute भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान के ऑनलाइन फॉर्म फिलअप प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है IARI में टेक्नीशियन रिक्रूटमेंट 2021, इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। तो इसको अप्लाई करने से पहले jobrasta डॉट कॉम पर आप विजिट कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप एप्लीकेबल हैं, एलिजिबल हैं तो अट्ठारह बारह दो हज़ार इक्कीस से दस एक दो हज़ार बाईस तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। अब यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन है इसको भी आपको ध्यान से चेक करना है। आपकी जो वैकेंसीज है टोटल 641 पोस्ट की वैकेंसीज रहेंगी। दसवीं क्लास पास आउट होना आपका जरूरी है और साथ में जो एज क्राइटेरिया है 18 से 30 साल रहेगा। 10 जनवरी 2022 को ये काउंट किया जाएगा। तो ये जानकारी आपको इस सेक्शन में देखने को मिल जाती है और साथ में आप वीडियो डिस्क्रिप्शन में jobrasta डॉट कॉम पर जाकर भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर बात करेंगे IARI में टेक्नीशियन वैकेंसी है, उसका फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहां पर फ्रेंड्स ये इसका अप्लाई का लिंक है, आप इस लिंक पर क्लिक करेंगे और इसके बाद आप आएंगे इस पोर्टल पर जहां से आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स यहां पर आपको देखिए नीचे आना होगा। नीचे आने पर फ्रेंड्स आपको यहां पर एक एग्री का ऑप्शन मिलता है और एग्री करने के बाद आपको रजिस्टर का और इसके बाद लॉगिन का ऑप्शन मिलता है। अगर आप रजिस्टर कर रहे हैं तो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और आप रजिस्टर कर चुके हैं और बीच में फॉर्म को कहीं पर छोड़ देते हैं तो आप बाद में भी यहां से लॉगिन कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहां पर प्रोसीड करेंगे रजिस्ट्रेशन करने के लिए। उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने यहां पर जो इंस्ट्रक्शन पेज है ये ओपन हो जाएगा। आप डाटा को यहां से क्लोज करेंगे। सबसे पहले पोस्ट अप्लाइड आपको सेलेक्ट करना है टेक्नीशियन और इसके बाद आपको नाम एंटर करना होगा और ये टेंथ की मार्कशीट के अकॉर्डिंग आप यहां पर जो नाम है वो आप एंटर करेंगे। आपका 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आपको फिल करना है, आपकी active and valid mail ID आपको यहां पर फिल करनी है और मेल आईडी को फ्रेंड्स यहां पर आपको कंफर्म करना होगा। ये फ्रेंड्स यहाँ पर तीन चीजें बेसिक डिटेल है, नाम, आपका मोबाइल नंबर, आपकी मेल आईडी, ये बिल्कुल सही सही आप यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये सिक्योरिटी कोड है ये एंटर करने के बाद आप यहाँ से डाटा को सबमिट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका एप्लीकेशन सीक्वेंस नंबर मिल जाएगा। साथ में जो लॉगिन डिटेल्स हैं वो भी फ्रेंड्स आपको आपकी मेल आईडी पर और मोबाइल पर सेंड कर दी जाएंगी। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको जो क्लिक here to fill का ऑप्शन मिलेगा उस पर आपको क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप दोबारा से यहां पर इसके पोर्टल पर आएंगे और यहां पर जो ऑलरेडी रजिस्टर वाला ऑप्शन है आप इस पर क्लिक करेंगे और यहां पर देखिए अपनी यूजर आईडी और जो पासवर्ड आपकी मेल आईडी और आपके मोबाइल पर आया है वो आप डालकर यहां पर इस कैप्चा कोड को डालकर लॉगिन कर लेंगे।
लॉगिन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा और इसमें आपको यहाँ पर click here to fill application form का एक ऑप्शन आपको मिलेगा। आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे अप्लाई करने के लिए। आपको यहाँ पर जो ब्राउजर है इससे रिलेटेड आपको गाइडलाइंस मिलेंगी, आप इस डाटा को कंप्लीट होने दे सकते हैं और इसके बाद आप इस डाटा को यहाँ से क्लोज कर देंगे। सबसे पहले फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सेलेक्ट करना है आपका जेंडर, आप किस जेंडर के हैं, मेल फीमेल या अदर, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। किस कैटेगरी से आते हैं, general, EWS, OBC, SC, ST, आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। नेशनलिटी आपको यहाँ पर सेलेक्ट करनी है। इसके बाद आपको एग्जाम सिटीज चूज यहाँ पर करनी होगी, तो आपके अकॉर्डिंग जो भी आप एग्जाम सिटी यहाँ पर लेना चाहते हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं, ले सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो, जो आपका एग्जाम सिटीज है उसकी लिस्ट आपको दी गई है और पांच आपको यहाँ पर आपके सेंटर्स की जो आपको सिलेक्शन है वो आपको यहाँ पर करना होगा। ये करने के बाद आपको मिलता है आपका DOB means date of birth. आपको इस कैलेंडर पर क्लिक करना है और इसके बाद फ्रेंड्स आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहां पर एंटर कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपकी यहां पर डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करने के बाद आपको देखिए 10 जनवरी 2022 को आपका एज क्राइटेरिया काउंट होकर यहां पर आ जाएगा। अब ऐसे अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो यस कर सकते हैं। आपकी टाइप ऑफ डिसेबिलिटी आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं, स्क्राइब चाहिए नहीं चाहिए आप यस या नो कर सकते हैं, नहीं है तो आप नो करेंगे। अगर आप एक्स सर्विसमैन हैं तो आपकी जो डेट ऑफ ज्वाइनिंग है, डेट ऑफ रिटायरमेंट है वो आप यहां बताएंगे, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। अगर आप यहां पर सर्विंग डिफेंस पर्सन है तो आप यस कर सकते हैं और सेम आपकी जानकारी आपको यहां पर देनी होगी, नहीं तो आप इसमें भी नो करेंगे। आईसीआर के एम्प्लॉय अगर आप हैं तो अपनी जो जानकारी है वो आप यहां प्रोवाइड कर सकते हैं, किस पोस्ट पर हैं, आपका अपॉइंटमेंट डेट क्या है, आप परमानेंट है तो यस कर सकते हैं, नहीं तो आप इसमें नो करेंगे, नहीं है तो आप सिंपली नो करेंगे और उसके बाद यहां से डाटा को सेव एंड प्रोसीड या सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपकी डाटा सेव होने के बाद आपको यहां पर एंटर करना है आपका फादर नेम। ये फ्रेंड्स यहां पर एंटर करने के बाद आपको देना होगा आपका मदर नेम। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग टेंथ की मार्कशीट या डिटेल्स के अकॉर्डिंग आप यहां पर फिल करने वाले हैं। इसके बाद आपका आएगा एड्रेस सेक्शन। तो फ्रेंड्स आपका जो भी पूरा एड्रेस है, जो भी आप लिखते हैं अपने एड्रेस में, ये है आपका कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस। कॉरेस्पॉन्डेंस होता है आपका प्रेजेंट का एड्रेस। तो प्रेजेंट में जो भी आपका आपका एड्रेस है वो आप यहां पर फिल कर सकते हैं। तो आपका स्टेट, आपका सिटी कौन सा है, इसके अलावा आपका पिन कोड क्या है, ये आप यहां एंटर कर देंगे। अगर आपका कॉरेस्पॉन्डेंस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप यस कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री भी कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहां पर आप इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट करेंगे। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद तीसरा ऑप्शन आता है आपके जो आपकी क्वालिफिकेशन है। तो जो भी आपका यहां पर स्टार है ये आपका मैंडेटरी होगा। सबसे पहले है आपका बोर्ड का नाम, तो आपका बोर्ड का नाम, आपके इंस्टीट्यूट का नाम, मतलब किस स्कूल से आपने इसको पास किया है। इसके बाद उत्तीर्ण होने का वर्ष कौन सा है, मतलब कब आपने इसको पास किया है, वो आपको यहां पर सेलेक्ट करना है और आपकी परसेंटेज आपको यहां पर एंटर करनी होगी। इसके बाद अगर आप ट्वेल्थ पास आउट हैं तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, आपकी कोई डिग्री है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं, कोई एडिशनल क्वालिफिकेशन है तो आप उसकी जानकारी यहां पर दे सकते हैं। मैंडेटरी ओनली टेंथ है, मतलब सिर्फ टेंथ के बेसिस पर ही आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। तो टेंथ की जानकारी फिल करना यहां पर आपका जरूरी रहता है।
इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ से इस डाटा को सेव एंड नेक्स्ट करेंगे और उसके बाद आपका जो पेमेंट डिटेल ऑप्शन है वो आपका आ जाएगा। जो फीस आपके यहाँ लगने वाली है वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। इसके बाद है डॉक्यूमेंट्स अपलोड। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए आपको recent passport size photograph upload करनी है जो कि तीन हफ्ते से ज्यादा पुरानी ना होनी चाहिए। सिग्नेचर अपलोड करना है, मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट या मार्कशीट अपलोड करनी है और जाति प्रमाण पत्र आपको अपलोड करना होगा। अब फोटो एंड साइन के लिए आपको साइज दिया गया है जैसे हंड्रेड के बी और ये फ्रेंड्स आपका जेपीजी फॉर्मेट में रहेगा। डॉक्यूमेंट्स के लिए आपका वन एमबी का साइज है, पीडीएफ जेपीजी जैसे भी आप अपलोड करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। आपको यहाँ पर ब्राउज पर क्लिक करना है, फाइल को सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको यहाँ पर अपलोड कर देना है। तो यहाँ पर friends photograph, signature, document upload करने के बाद आपको अपलोडेड सक्सेसफुली का एक मैसेज मिल जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपका दिया गया है आपको इस सिक्योरिटी कोड। तो जो ये सिक्योरिटी कोड है ये आपको यहाँ पर एंटर करना है और ये करने के बाद आपको एग्री पर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ से आपको आपका जो प्रीव्यू है वो आपको यहाँ पर चेक करना है। आपका एप्लीकेशन प्रीव्यू चेक करना बहुत इंपॉर्टेंट है और यहाँ पर आपने जो भी डिटेल्स फिल की हैं वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। नीचे आप आएंगे तो यहाँ पर आपको जो इसकी सारी जानकारी देखने को मिल जाएंगी। तो आप अपने जो प्रीव्यू सेक्शन है इसको ध्यान से चेक जरूर करें। अगर आपको लगता है कोई गलती हो गई है आप बैक जाकर इसको एडिट कर सकते हैं। अगर आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है, सभी स्टेप आपके बिल्कुल सही हैं और उसके बाद आप इसे फाइनल सबमिट करना चाहते हैं तो आप यहाँ से इसे फाइनल सबमिट कर देंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद फ्रेंड्स आपका पेमेंट आपको करना है और ध्यान रखिएगा अगर आप पेमेंट अभी नहीं करना चाहते, बाद में करना चाहते हैं तो पेमेंट बाद में भी कर सकते हैं। आप दोबारा से लॉगिन करेंगे तो आप एडिट कर पाएंगे, पर एक बार सबमिट करने के बाद जब आप पेमेंट कर देंगे, वेरीफाई कर देंगे, उसके बाद फ्रेंड्स आप इसमें एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए चीज आपको यहां पर ध्यान रखनी होगी। इसके बाद यहां पर आपको ये डाटा को एग्री करना है। एग्री करने के बाद आपके सामने जो आपका पेमेंट गेटवे है ये ओपन हो जाएगा, मतलब कैसे आप यहाँ पेमेंट कर सकते हैं। तो नेट बैंकिंग के माध्यम से, कार्ड के माध्यम से, यूपीआई के माध्यम से आप पेमेंट कर पाएंगे। कोशिश कीजिए आप नेट बैंकिंग यूज करें या कार्ड यूज करें, या तो आप एसबीआई यूजर हैं या फिर किसी अदर बैंक के नेट बैंकिंग यूजर हैं, या फिर एसबीआई का आपके पास कार्ड है या फिर किसी भी बैंक का डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड है, आप यहां पर अपना पेमेंट कंफर्म कर सकते हैं। आपको क्लिक here पर ऑप्शन पर क्लिक करना है, डाटा को यहां पर कंफर्म करना है और उसके बाद अपने कार्ड की डिटेल्स को आपको कार्ड नंबर, कार्ड का expiry date, card holder name, card का सीवीवी नंबर और ये कैरेक्टर सर्टिफिकेट डालकर आप यहां पर पे कर सकते हैं। इसके बाद जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख पाएंगे। साथ में फ्रेंड्स आप यहां पर जब आएंगे इसके होम डेस्क पर तो आप यहां से लॉगिन कर सकते हैं। तो सेम आपका जो प्रोसेस है क्लिक here to login का, आप यहां पर लॉगिन कर सकते हैं, कैंडिडेट की डिटेल्स को फिल कर सकते हैं और उसके बाद इस कैप्चा कोड को डालकर जब आप लॉगिन करेंगे उसके बाद आपका जो फॉर्म है अगर वो सक्सेसफुल हो गया है, पेमेंट वेरीफाई हो गया है, आप अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो हमने बात की ICAR IARI Technician का ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है, आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel and last thanks for watching.